बारती जनता युवा मोर्चा ने पार्टी कारल्य में बैठक का आयोजन किया। इस बैठक में सांसद विरेंदर कश्चप बिशेश रूप से उपस्तित रहे। इस मौकी पर सांसद विरेंदर कश्प ने कहा कि आने वाले विधानसवा चुनावों के लिए युवा मोर्चा को चार्ज किया जा रहा है। इस मौके पर कुछ युवा कारेकरता पार्टी की कारेपढ़नाली पर सवाल उठाया और कहा कि जिले में युवा मोर्चा के पददिकारों के पूरी तरह से अंदेकी हो रही है और उनके सभी कारे अटके पड़े हैं। की वज़ते कारेकरताओं में भारी रोश पनब रहा है। अगर ऐसी स्थिती बनी रही तो पार्टी का जीतना कठिन हो जाएगा। में 2009 के जो हमारे लोकसभा के चनाव आने वाले हैं उस दिरिष्टी से जो हमारा युवा मोर्चा है वो जन जन तक जो हमारी मोदी सरकार की चार वर्ष की उपलबदियां हैं, कारेकरम हैं, नीतियां हैं वो जन जन तक पहुंचा है। इसी दिरिष्टी से मैंने यहाँ पर शिमला पार्लियमेंटरी कॉंस्टिवन्सी के जो युवा हैं उनके साथ इंटरेक्ट करने का एक कारेकरम शुरू किया है और आज ये सोलन जिला की जो वैठक है उसमें हमारे जो पदादिकारी हैं और मंडल के अध्यक्ष महामंतरी ह उन सब को आमंतरित किया गया है और इसमें हम मुखेता इसी बात पर चर्चा कर रहे हैं कि अगले पांसात महिनों में पूरी ताकत के साथ युवा मुर्चा अपनी पूरी शक्ती लगा कर बोच सतर तक मतदान के अंदर तक उन योजनाओं को ले जाए ताकि आम जनता का ज झाल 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 झाल